एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. Bharat का सबसे बड़ा सूबे उत्तर प्रदेश में राजनीति मोड़ चेंज होने की तैयार कर रहा है। आज Akhilesh yadav जी ने राजनीति का सबसे बड़ा दांव पेच खेला है। एबीपी न्यूज का साक्षात्कार में ये कह दिए हैं, keshav Prasad Maurya को उत्तर प्रदेश का सीएम बनाएँगे और योगी सरकार को गिरा देंगे। इतना बड़ा ऑफर Akhilesh yadav जी ने keshav Prasad Maurya को दे दिया है। keshav Prasad Maurya को सब लोग जानते हैं, ओबीसी चेहरा है और बीजेपी में keshav Prasad Maurya जी का सम्मान नहीं है, इज्जत नहीं है। इनको लोग स्टूल मंत्री भी कहते हैं। और उत्तर प्रदेश में बीजेपी में लगभग आधा डजन मिनिस्टर असंतुष्ट है। लगभग 50 से 60 एमएलए असंतुष्ट है। ऐसे परिस्थिति में, ऐसे घड़ीसंधि मुहूर्त में Akhilesh yadav जी का ये ऐलान बीजेपी का खेमे में हलचल पैदा कर दिया है। जो पॉलिटिकल गेम बीजेपी हर स्टेट में खेलता है, वो गेम Akhilesh yadav उत्तर प्रदेश में खेल रहे हैं। योगी आदित्य, आदित्यनाथ जी कालिदास मार्ग रोड से निकल नहीं रहे। उन्हें ये डर है कब और किसी वक्त keshav Prasad Maurya जी Akhilesh yadav जी का साथ मुलाकात कर ले, कर देगा और खेल बिगड़ जाएगा। भारत और भारत का सिटीजन को यह पता है, हर कोई स्टेट में बीजेपी ऐसा ही गेम खेलता है। महाराष्ट्र में कैसे ठाकरे सरकार को गिराकर शिंदे को सीएम बनाया गया, मध्य प्रदेश में कैसे कांग्रेस का सरकार को गिराकर बीजेपी अपना सरकार बनाया, बहुत सारे नजीर मिलता है। वैसे ही Akhilesh yadav जी बीजेपी का चाल वो चला रहा है। उत्तर प्रदेश में schedule caste, schedule tribe, OBC और माइनॉरिटी को जितना टॉर्चर हो रहा है, वहाँ से मिजाज दिलाने के लिए हर कोई पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी को छोड़कर उतावला है। वर्तमान यूपी में समाजवादी पार्टी का पास 150 एमपी है, एमएलए है। उत्तर प्रदेश में 200, 402 सीट फिलहाल है, एमएलए है। उनमें से 201 या 202 एमएलए जिसका पास हो जाता है वो सरकार बना लेता है। समाजवादी पार्टी का पास 150 एमएलए है और लगभग 50 और 60 एमएलए लेकर keshav Prasad Maurya जी समाजवादी पार्टी में शामिल हो जा रहे हैं, मतलब उनको सीएम का ऑफर दे दिए हैं। ये कितना बड़ा दांव पेच है। बीजेपी के खेमे में डर सा और एक, इस एक माहौल पैदा हो गया है। कब और किसी वक्त उत्तर प्रदेश में बीजेपी का सरकार गिरेगा किसी को पता नहीं चलेगा। वर्तमान keshav Prasad Maurya जी का ऊपर डिपेंड है। keshav Prasad Maurya जी Akhilesh yadav जी का ऑफर स्वीकार कर लिए, मतलब बीजेपी गया, बीजेपी का सरकार उत्तर प्रदेश से गिरने वाला है। देखते हैं आने वाला कल क्या होता है, कितने दूर संभव है Akhilesh yadav का ये चाल सक्सेस हो पाएगा, वक्त ही बताएगा। ये बात हर कोई सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। उत्तर प्रदेश में बीजेपी का सरकार गिर गया, मतलब 2024 इलेक्शन के लिए बीजेपी का कमर टूट जाएगा। आने वाले कल क्या होता है वक्त ही बताएगा। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए।